फिरोजाबाद में यातायात व्यवस्था को दुरूस्त करने के लिए ITMS सिस्टम के तहट आटोमेटिक चलान की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है. इस प्रक्रिया के तहट पहला चलान दो पही या वाहन पर तीन सवारी चलने वालों का किया गया है. नगर आयूप्त का कहना ह कि यातायात व्यवस्था को और दुरूस्त किया जाएगा. आपको बता दे कि फिरोजाबाद में स्मार्ट सिटी योजना के तहट ITMS सिस्टम से ओनलाइन चलान की प्रक्रिया विगत लंबे समय से चल रही थी. जिसका कुछ दिनों पूर स्टाइल भी किया गया था लेकिन अब यह प्रक्रिया विधिवत रूप से शुरू की गई है. नगर निगम में इसका कंट्रोल रूम बनाया गया है. नगर आयुक्त घंश्याम मीना ने बताया ITMS सिस्टम के तहट यातायात व्यवस्था को दुरूस्त करने और लोगों को यातायात के नियमों का पालन करान के लिए इस सिस्टम के तहट कारवाई की जाएगी. बिना हेलमेक बिना सीट बेल्ट दुपही या वाहन पर तीन सवारी या सिगनल जंप करने वालों ऑनलाइन चलान किये जाएंगे. पर दो नहींए है किस्टम कर दो tyle होगों कर दो जंप के जयाए हुआ हो ने अने और मुकन होगों करने बादो पहलो जन्यसमी अनुए… ईस्टम है क्या प्रृसिंटा कर लोह सोग्ट जाएुए निस्टम के तैक सवरी शू दो में जन्पत फ्रोजाबाद के निवासियों मैं टी आई दगन गौर्ड बोल रहा हूँ आपको जानकारी देना चाहता हूँ कि जन्पत फ्रोजाबाद में अभी से ही ओनलाइन चालंग की प्रक्रिया सुरू हो चुकी है समस्थ ट्रैफिक कर्वियों से मेरा अन्रोध है कि यातायात के नियमों का पालन कराएं तता वाहन चालंगों से मेरा अन्रोध है कि ओनलाइन चालंग की प्रक्रिया अभी से ही सुरू हो गई है यातायात के नियमों का तता लाइट्स का ध्यान रखा जाए इसका वायोलेट ना किया जाए वायोलेशन ना किया जाए यदि अब आप करते हैं तो आपका सौतर ही चालन हो जाएगा धन्यवाद बैतर नजर आरे है और आने वाले दिन में और ज्यादा बैतर हमें होगी जो सड़क में जो भी दुगट्टा है एक्सिदेंट्स उनमें भी कम ही देखी जाएगी और मुझे पूरा विश्वाश है जिस वीजन को लेके हम लोग ने पूरा सिस्टम स्टार्ट किया था उसके स प्रियांस के सब्सक्राइब चर्णाल से को आइढर शुर्डाल रूप से अर सब्स्क्रण कर सकते हैं उसको कानुमन्हितम चेहरे को मेंमें जो कनृडली कर रह्ए है जो भी सब्सक्राइब कर दिया है, ताकि जो कानुन दुटा इस आज रही suff 10 तिमें फोल्स्करण की और इसका व्यापक प्रचारपसार भी हमनों ने जो महीने उसमें किया था और आज इसका जो पहला चालान किया गया है हमारे ट्राफिक इंस्पेक्टर साथ द्वारा और इसके